वीडियो की स्टार्टिंग देखकर ये नहीं सोचिएगा कि ये कल वाली ही वीडियो है। कल भी हमने यहीं से वीडियो शुरू किया था, लेकिन कल का टॉपिक कॉस्मोस पर था और आज का टॉपिक डिफरेंट है। कल हमने शेयर किए थे ये प्लांट्स जो कि कॉस्मोस पे बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, बिना किसी देखभाल के हमने इनको ग्रो भी नहीं किया है, देखभाल भी नहीं की है, फिर भी फ्लावर्स मिल रहे हैं। तो कल की वीडियो आप ज़रूर चेक कीजिए। अब ये जितने भी फूल हैं, ये सभी ऑरेंज फ्लावर्स हैं, लेकिन इसके बीच में आपको एक येलो फ्लावर दिखाई देगा जो कि बिल्कुल देखने में कॉस्मोस जैसा ही है, लेकिन आप उसको एकदम से नहीं पहचान पाएंगे। जैसे अब हमने कह दिया आपसे तो आप नोटिस करेंगे, तब आप उसको पहचान लेंगे। तो इसको बीच में हमने रखा हुआ है जो कि कॉस्मोस का फ्लावर नहीं है। देखिए बिल्कुल देखने में कॉस्मोस जैसा ही है, कोई इसको जो नया है वो तो पहचान ही नहीं पाएगा कि ये कॉस्मोस है या कौन सा फ्लावर है। तो एक बार और हमने इस पर वीडियो शेयर किया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो चेक कर सकते हैं। इस बार का जो ये फूल खिला है कुछ ज़्यादा ही बड़ा खिल गया है, लास्ट ईयर थोड़ा छोटा फ्लावर रह गया था। तो ये जो plant है ये है कोरियोप्सिस और ये जो फ्लावर है ये कोरियोप्सिस का है। और कोरियोप्सिस का जब ये ब्यूटीफुल फ्लावर खिला तब हमें लगा कि आपसे शेयर करना चाहिए, नहीं तो ये एक कोने में रखा हुआ था plant, इसकी कोई देखभाल नहीं हो रही थी, कोई फर्टिलाइज़र नहीं दिया जा रहा था। और आपको यकीन नहीं होगा, दो तीन साल पहले हमने इसको सीड से ग्रो किया था। वही हमारे गार्डन में जगह जगह ये कुछ पौधे तभी के ही लगे हुए हैं और अब इन पे फ्लावर्स भी आ रहे हैं। कली अगर आप देखेंगे, कॉस्मोस की कली छोटी है और कोरियोप्सिस की कली दूसरे टाइप की है, यानी डिफरेंट है थोड़ी। दोनों में कितना अंतर है आप देख सकते हैं, लेकिन फूल देखकर आपको ऐसा ही लगेगा जैसे कॉस्मोस का ही फ्लावर हो। तो जो कोरियोप्सिस है इसको सीड से बहुत आसानी से ग्रो किया जा सकता है और बिल्कुल ये कॉस्मोस जैसे ही ग्रो किया जाता है। इसके Seeds थोड़े छोटे होते हैं, कॉस्मोस के Seeds थोड़े लंबे लंबे से होते हैं, लेकिन इसके Seeds छोटे होते हैं, बिल्कुल कुछ कुछ धनिए के जैसे से होते हैं। तो इसकी पत्तियों से आप इनकी पहचान कर सकते हैं। और इसमें एक फ्लावर नहीं खिला है, इसमें बहुत सी कलियां भी बन रही हैं। और हमारे यहाँ पर मोस्टली जो इसमें फ्लावरिंग होती है वो मार्च अप्रैल के समय ही होती है। कोरियोप्सिस वैसे कॉस्मोस जैसा ही plant है, पूरे साल ठीक रहता है, इसकी पत्तियाँ भी ख़त्म नहीं होती हैं, हार्डी plant है। और ऐसा नहीं है कॉस्मोस की तरह ये ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि कॉस्मोस तो सीजनल plant है, लेकिन ये जो कोरियोप्सिस के प्लांट्स हैं ये ख़त्म नहीं होते हैं, ये लगे ही रहते हैं। और इनकी जो पत्तियां हैं ये बिल्कुल गजानिया के जैसी हैं, जैसे सर्दियों का फूल गजानिया होता है बिल्कुल उसी तरह इसकी पत्तियां हैं। अब इसमें डिफरेंट वैरायटी आती हैं, जो दूसरी वैरायटी हैं वो पूरे साल रहती हैं या नहीं इसके बारे में तो हम श्योर नहीं हैं, लेकिन ये जो हमारे पास वैरायटी है जो प्लेन येलो कलर में इसके फ्लावर्स हैं, क्योंकि एक वैरायटी होती है उसमें बीच में मरून शेड होता है, एक में रेड शेड होता है, ये प्लेन येलो कलर वैरायटी है। तो ये जो है इसके plant तो हमारे पास लगभग दो तीन साल से ऐसे ही अपने आप चलते जा रहे हैं, बिना किसी देखभाल के। ना हम इसमें खाद मिलाते हैं, ना कोई मिट्टी की गुड़ाई करते हैं, ना पौधों की कटाई छटाई करते हैं। देखिए ये वाला जो plant है आप इसको देखकर समझ जाएंगे कि ये कितना पुराना है, क्योंकि नॉर्मली इनके प्लांट्स एक बारीक से पौधे से रहते हैं, लेकिन आप ये देखिए, ये पुरानी सी ब्राउन सी टहनी जो है, ये plant देखकर आप पहचान जाएंगे। हाँ, बस इतना है कि ये साइड से नए नए पौधे निकलते रहते हैं, उसी plant से साइड से ब्रांचेस बनती रहती हैं, प्लांट्स बनते रहते हैं, इस तरह ये घना हो जाता है। एक जगह और लगाया हुआ है ये पौधा। तो हमारे यहाँ जैसे हमने बताया कि ये मोस्टली ये मार्च अप्रैल के समय फ्लावर्स देता है और कभी-कभी मन कर जाए तो रेनी सीजन में एक दो फ्लावर्स खिल जाते हैं और फिर सर्दियों से पहले खिल जाते हैं। हमारे यहाँ बहुत सर्दियों में इसके फूल नहीं खिलते हैं और इनको हमने तभी लगाया था जब हमने विंटर Seeds ग्रो किए थे, लगभग दो तीन साल पहले। सबसे पहले जब ग्रो करना शुरू किया था सीड से बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट्स, तो तभी इनको ग्रो किया था। तो इनको सीड से ग्रो किया था हमने सितंबर अक्टूबर में, फिर इसमें सर्दियों में तो कोई रिजल्ट नहीं मिला, फिर जाकर इसमें मार्च अप्रैल में फ्लावर्स आए थे। तो यही इसका टाइम होता है फ्लावरिंग का। वैसे ये बीच बीच में रुक रुक कर कभी भी फूल दे देता है जब इसका मन करता है, रेनी सीजन में भी दे देता है और मार्च अप्रैल में स्प्रिंग सीजन के बाद भी ये दे देता है। बस बहुत ज़्यादा सर्दियों में ये हमारे यहाँ फ्लावर्स नहीं देता है। आपके यहाँ अगर सर्दियों में फ्लावर्स आते हो तो ज़रूर बताइएगा। हमने तो इसे सीरियसली ग्रो नहीं किया हुआ है, लेकिन अगर आप सीरियसली ग्रो करना चाहते हैं, अच्छी फ्लावरिंग चाहते हैं, तो कम से कम तीन घंटे की धूप ज़रूर दीजिए। हमारे यहाँ चार पाँच घंटे की धूप पौधे को मिल जाती है, इसीलिए अच्छी ग्रोथ करता रहता है अपने आप। मिट्टी में नमी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए या फिर वेल ड्रेन्ड सॉइल है तो पानी का ज़्यादा ध्यान नहीं रखना होता है, यानी पानी रुकना नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा मिट्टी में होल्ड नहीं होना चाहिए। और इस तरह से पानी का आपको ध्यान रखना है और सूखने भी ना पाए मिट्टी, क्योंकि हम रोज़ ही वाटरिंग कर देते हैं plant में। और फर्टिलाइज़र अगर आपको ज़्यादा फ्लावर्स चाहिए तो, तो मिट्टी की गुड़ाई करके पच्चीस दिन में, तीस दिन में या पैंतालीस दिन में आप दो मुट्ठी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डाल दिया कीजिए, आपको और अच्छी फ्लावरिंग मिल जाएगी। और फिर भी अगर कुछ समझ नहीं आता है तो हमसे पूछिए, हम जल्दी से जल्दी आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। सीड से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है और इन्हीं फूलों से ही Seeds बन जाते हैं। Thank you.